शास्त्रांचा आधार घेऊन पंडित लोक जे सांगत असतात ते खोटं आहे। जाती जातीच्या श्रेष्ठत्वाच्या कल्पनेमध्ये उच्च नीचतेच्या भोवऱ्यात अडकून आपण भ्रमिष्ट झालो आहोत। हा भ्रम दूर करायचा आहे।
RSS प्रमुख mohan bhagwat के इसी बयान को लेकर पूरे देश में विरोध किया जा रहा है। mohan bhagwat ने बीते रविवार को महाराष्ट्र में संत रविदास जयंती के मौके पर भाषण देते हुए कहा था कि जाति पाति भगवान ने नहीं बनाई है, जाति पंडितों ने बनाई है, जो गलत है। अब इसी बयान को लेकर देश भर में रायता फैल गया है। देश के सभी बड़े नेता इस विवाद में कूद पड़े हैं। खबर है कि ब्राह्मणों ने भी इस बयान की निंदा की है। कानपुर में तो ब्राह्मण समाज ने mohan bhagwat को कलयुग का विभीषण तक बता दिया। ब्राह्मणों के संगठन जैसे कि विप्र महासभा, गौड़ ब्राह्मण महासभा राजस्थान ने mohan bhagwat से माफी मांगने तक की बात कही है। वहीं mohan bhagwat के बयान पर अब शंकराचार्य स्वामी अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती ने भी सवाल उठाए हैं। शंकराचार्य ने mohan bhagwat से पूछ लिया कि वह किस शास्त्र के हवाले से जाति व्यवस्था के बारे में बोल रहे थे, इस बारे में उन्होंने बताना चाहिए। अखिल भारतीय हिंदू महासभा उत्तर प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष त्रिवेदी ने इस बयान को हिंदू धर्म को बांटने वाला बयान बताया। विपक्षी नेताओं ने भी भागवत के इस बयान की चुटकी लेनी शुरू कर दी है। समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव, सपा नेता स्वामी प्रसाद मौर्य, कांग्रेस नेता प्रमोद कृष्णम, भीम आर्मी के अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद रावण, सपा विधायक पल्लवी पटेल आदि ने भी mohan bhagwat के इस बयान पर सवाल उठाए हैं। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने सोमवार को एक अखबार में प्रकाशित खबर की तस्वीर को साझा करते हुए ट्वीट किया, भगवान के सामने तो स्पष्ट कर रहे हैं, कृपया इसमें यह भी स्पष्ट कर दिया जाए कि इंसान के सामने जाति वर्ण को लेकर क्या वस्तुस्थिति है। कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम ने RSS प्रमुख mohan bhagwat के बयान पर तंज कसते हुए लिखा कि पंडितों को गाली देने की प्रतियोगिता में भागवत सबसे आगे निकल गए। सपा नेत्री पल्लवी पटेल ने कहा कि अब इसमें भाजपा बैकफुट पर क्यों है, ये समझ में नहीं आता। जब सच्चाई को संघ प्रमुख ने स्वीकार कर लिया है तो भाजपा को भी आगे आकर इस सच्चाई को स्वीकार कर लेना चाहिए। सच कभी ना कभी सामने आता ही है, यह देश की सच्चाई है। बुद्ध के मार्ग पर चलकर ही देश विकसित होगा। mohan bhagwat के बयान की तारीफ करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा, जाति व्यवस्था पंडितों यानी कि ब्राह्मणों ने बनाई है। यह कहकर संघ प्रमुख श्री भागवत ने धर्म की आड़ में महिलाओं, आदिवासियों, दलितों व पिछड़ों को गाली देने वाले तथाकथित धर्म के ठेकेदारों व ढोंगियों की कलई खो दी है। कम से कम अब तो रामचरितमानस से आपत्तिजनक टिप्पणी हटाने के लिए आगे आना चाहिए। वहीं इस बयान पर अब संघ की सफाई भी सामने आई है। संघ के नेता सुनील आम्बेकर ने कहा कि mohan bhagwat के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। दरअसल mohan bhagwat संत रविदास जयंती के मौके पर महाराष्ट्र में मराठी में एक भाषण दे रहे थे, जिसमें उन्होंने पंडित शब्द का उल्लेख किया था। मराठी में पंडित का अर्थ ब्राह्मण नहीं होता, मराठी में पंडित का अर्थ विद्वान होता है। यानी कि mohan bhagwat ने ये नहीं कहा कि पंडित अर्थात ब्राह्मणों ने जाति व्यवस्था को बनाई, बल्कि उन्होंने पंडित अर्थात विद्वानों ने ऐसा उल्लेख किया। तो ये संघ की तरफ से बयान आया। बहरहाल इस पर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली न्यूज में, तब तक के लिए नमस्कार।